जैने बच्चो आज हम लोग तेंत क्लास के एकसर साइज एक पॉइंट टू हना इन्हीं चिप्टेर वन वाश्टिक संख्या जो है उसका हम लोग सवाल नंबर हना चार तक तो हो चुका था आप लोग पढ़े भी होंगे देखे भी होंगे आज हम TW 25 सवाल है जाज किजिये कि क्या किसी प्राकिरण संख्या एन के लिए संख्या शिक्स न अंक जीरो पर समाप्त हो सक्ती है तो हमकुँ जांच करना है देखना है हां 6N पर समाप्त होगा कि नहीं होगा तो एन बराबर क्या लिए जाएगा एन क्या है कोई प्राक्रीर सांग्ग्या है न एक दू तीन चार इसकर लिए जाएगा-एन-बराबर हम लोग ले लेते हैं-एक दू तीन-चार और 6N कहळा है यानि हम लोग पड़ापारी क्या कर रहें यहां पर छो एक लिखेंगे तो अगर निकालेंगे तका होगा दू गुने तीन चोगा अगर माल लिजिए शिक्स एन अगर छो पक हतांग दू लेते हैं अगर यहां पर दू लेते हैं तो कितना आएगा अगर इसी तरह हम लोग अगर इसी तरह हम लोग अगर इसी तरह चाह लेते हैं पांच लेते हैं चो लेते हैं साथ लेते हैं दोस तक ले जाते हैं क्या रहे हैं यह दू चार छो अट पना एक दू तीन चार पांच छो साथ आथ दो तो इसका वे अगर हम निकालते हैं तो किया आएगा अगर निकालते हैं तो सब क्या आएगा दू कुने तीन आएगा आएगा थे दूगुने तीन दूगुने तीन एक दू तीन चार पांच चो साथ आठ नो जान दीजिए अब हम लोग को यही पर ध्यानना है हम लोग को जाज करना है कि जीरो पर समाप्त होगी की नहीं होगी जीरो पर समाप्त हो सकती है कि नहीं हो सकती है तो हम लोग देखते हैं कि छोगा जब गुनांखा निकालते हैं तो दो गुने तीन आ रहा तो अब ध्यान देना है कि दूसरे तो भाज हो जाएगा लेकिन तीन से भी भाज नहीं है हना लिखेंगे तो इसी तरह हम लोग क्या ले सकते हैं मालजी फ्यान चौपर 20 भी लेंगे तो इसी तरह आएगा चौपर 20 लेंगे तक क्या आएगा इसी तरह आएगा लिखेंगे तो इस सीध क्या होता है अगर बैस को भी कटाएगे तो दूसरे नहीं है तीन से भी आज नहीं है लेकिन लेकिन तीन से नहीं है क्या से नहीं है तीन से नहीं है क्या इससे पता चलता है नहीं हो सकते को क्या इसलिए स्थ होता है कि इसलिए साबित होता है कि साबित होता है कि इस इन औंक सिक्स एन अंक जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती है दिखाए देता होगा अगर नहीं भी दिखाए देता होगा तो हम समाप्त नहीं हो सकती है नहीं हो सकतीा है नहीं नहीं हो सकती है जांद देए कि यो प्राकित संख्या एक तुर निकाल रहा है तो वही गुर्ण खन दू और तीन आ रहा है तो हम लोग देखते हैं कि जी रूप नहीं हो सकती है इसके बाद हमूब तिसरा जो दिए है ह है अच्छा समझना कि नहीं آया और वहाद ही दिए आज रोड़ गैसे प्रस्वाली और स्लेट थाई कि अब सबीकी होग पॉल ऌशे प्रस्णवली तरशनावली एक पॉइंट टू था एक पॉइंट था आई कोश्चन नमबर पास है यह सवाल नमबर पास का हम लोग स्लूशन किये हल मेना है अब हम लोग छो पर चलेंगे हैं हम लोग छो पर चलते हैं जलते हैं हम लोग स्वाल नमबर चो पर चलते हैं पांच आधा मेना 16 नमबर स्वार क्या है कि ब्याख्या के दिये कि 7 गुने 11 गुने 13 जोड़ 13 और साथ गुने चो गुने पांच गुने चार गुने तीन गुने दू गुने एक जोड पांच भाज संख्या क्यों है पूछ रहा कि पहले हम चल लेते हैं क्या है साथ गुने इगार गुने तेर आज जोड तेरह है ध्याद दिजिए हना इसको बाच देख रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर जोड कचीन है यहाँ पर जोड कचीन है दोफाग बट किया अब दूनों में कमन क्या निकल रहा है दूनों में कमन तो अगर तेरा हम लोग कम निकाल लेते हैं क्या बच जाएगा साथ गुने 11 क्या बचेगा साथ गुने 11 आज जूड़ एक जूड़ एक हना अगर तेरा कमा निकाल लिया जाए अगर इस तर लेल ये जाए कि बचेगा अब आते हम लोग क्या हो जाएगा 117 77 77 77 जो एक क्या हो जाएगा 13 बुने अठाटर तो भाज संख्या है कि नहीं है तो भाज संख्या है शाफ़े जाईर है कि रच्छ रखानतर भाज है यानि कटने वाला आप तो है नहीं या भाज होता है यह यह उपकद सांख्या है यह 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 है यह है कि यू सब्सक्राइब डू पर से ज्यादा रहा है इसका तरफ थे डूढ़ दोपर से ज्यादा है अब आता है दूसरा क्या सवाल है देख लिए फाज है नहीं है साथ गुने, छो गुने, पांच गुने, चार गुने, तीन गुने, दू गुने, एक, आज जोड पांच दिया है, धन दिए, अना, साथ गुने छो, साथ गुने छो, गुने पांच, गुने चार, गुने तीन, गुने दू, गुने एक जोड पांच, इसमें पाँच में गुना है इसा Mह 94 नीखलते हैं इसमें से कॉम्हा निकलते हैं बचल आगा धाखाईगा तो गुणा करते हैं। गुणा किजिए कितना होगा, चर्टिया बारण बारण तोनी 24, सब्सक्राइब बारण तोनी 24, सब्सक्राइब बारण तोनी 24, अध़ोई उता करते हैं, कि अतना रहा है कि इतना जोड़ इतना जोड़ जोड़ते हम लोग शाच चुक 42 तो यहां पांच कॉमार निकाल लिया गया है पांच कॉमार निकाल लिए गया थे का बचा साथ गुने चार गुने तीन गुने दू अना सब्सक्राइब है पांच चार गुने तीन गुने दू गुने एक जोड़ पांच तो पांच तो गुना करें कि तो 42 में 24 करेंगे कितना जाएगा यहां जोड़ते हैं तो कितना जाएगा गुना एक इतना आएगा थे भासंग क्या है जाएगा और मने कम सब्सक्राइब करें लेकिन मने मान ने जाएगा तो दूगों से जदा गुनन खंद है यहां पर देखना हम लोग अगर गुना करेंगे पांच में से तो पांच पैटालीस चार जीरो पांच हो जाएगा कितना होगा तो पांच हजार जो पांच हाजार संख्या अब हगा एक से खटेगा और जिसका गुनन खंद जिसका हम ने के बताव दूगों से जादा हो गया फासंख्या है जाइद है पांच है की यह क्या है इसलिए यह भाज संख्या है चाहिए सली देंगे अगर किलियर नहीं दोते सली दीजिए चुकी चुकी पांच हजार पैंतालिस के गुननखन का होगा कर दो से दो से अधिक होगे भाज संख्या मुश्यक्य कर सकते हैं जिसे माले जिसे माले भाज संख्या होता है तो इसका का होता है दूसरे कटेगा तो कि रहें करें धाता है दो से ज्याद हुझे चुकि पांच हजार पैंतालिस दो से अधिक होगे इसलिए 50045 या होगा बहुत तना होगी बाज Śंख्या होकि एनुदो तब पूछा रहाता क्यों होगी गुरुण खर पर है पाच और छो इसको अच्छा समंधर की जाएगा जय हिन जय भारब